हेलो फ्रेंड्स, ये PGT sociology को दृष्टिगत रखते हुए तो ये मॉडल क्वेश्चन की सीरीज़ टू है। पहले मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूँ। तो देखिए, टाइम को वेस्ट करते ना वेस्ट करते हुए क्वेश्चन देखते हैं। और ये बहुत सरल क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है, ये आपको आने ही चाहिए। पहला है, प्राथमिक समूह की अवधारणा किसने दी है? तो प्राथमिक समूह की अवधारणा, इसका आंसर है ए, चार्ल्स कूले ने दी है प्राथमिक समूह की अवधारणा। दूसरा, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था की विशेषता नहीं है? तो इसमें से कौन सी संस्था की विशेषता नहीं है? तो ये इसमें से आंसर है सी, सामाजिक व्यक्तियों का समूह। सी नहीं है, क्योंकि सामाजिक व्यक्तियों का समूह समूह किसी की सदस्यता होना वो सीमित हो जाती है। संस्था जो है कार्य रीति नियम वगैरह होते हैं इसमें इसमें और ये स्थायी प्रकृति का होता है, तो सी होगा इसका आंसर। भारत में समाजशास्त्र के पिता कौन है? तो भारत में समाजशास्त्र के पिता किसको माना जाता है? तो इसका आंसर है सी, राधा कमल मुखर्जी को माना जाता है समाजशास्त्र का पिता। निम्नलिखित में से कौन भूमिका के अध्ययन से संबंधित नहीं है? तो इसका आंसर है डी, सोरोकिन भूमिका के अध्ययन से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट, किसने कहा कि सभ्यता का उद्भव, विकास एवं अवनति जलवायु पर आधारित है? तो ये कहा आपके बी, हंटिंगटन ने। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन प्रदत्त परिस्थिति का आधार नहीं है? प्रदत्त परिस्थिति का आधार नहीं है, इसको ध्यान से ध्यान रखिएगा। तो इसमें से सी, संपत्ति का संचय, यही प्रदत्त परिस्थिति का आधार नहीं है, आंसर हुआ सी। नेक्स्ट, मूल्य की परिभाषा किसने दी है? तो इसका आंसर है ए, राधा कमल मुखर्जी जी ने दी है मूल्य की परिभाषा। नेक्स्ट, चेतनात्मक एवं आदर्शात्मक संस्कृति की अवधारणा किसने दी?
तो इसका आंसर है डी, सोरोकिन ने दी है चेतनात्मक एवं आदर्शात्मक संस्कृति की अवधारणा। नेक्स्ट, सहयोगी प्रक्रियाएँ हैं। सहयोगी, तो इसका आंसर होगा डी, सहयोग, समायोजन एवं सात्मीकरण। और सब में देखिए प्रतिस्पर्धा, संघर्ष ये है तो ये नहीं है, इसलिए इसका आंसर हुआ डी। आधुनिकीकरण है एक सांस्कृतिक अवधारणा है। आधुनिकीकरण एक सांस्कृतिक अवधारणा है, ए हुआ इसका आंसर। पश्चिमीकरण की अवधारणा किसने दी? इसका आंसर हुआ सी, एम एन श्रीनिवास ने। वर्ण का प्रारंभिक उल्लेख मिलता है तो किसमें मिलता है? ए, वेद में मिलता है वर्ण का प्रारंभिक उल्लेख। मार्क्स के सामाजिक परिवर्तन संबंधी सिद्धांत में किस अवधारणा का प्रयोग किया गया? तो सामाजिक परिवर्तन संबंधी मार्क्स के तो उत्पादन की शक्तियां, बी इसका आंसर, इस अवधारणा का प्रयोग किया गया। जाति का व्यावसायिक सिद्धांत किसने दिया? तो किसने दिया? ए नेसफील्ड ने दिया जाति का व्यावसायिक सिद्धांत। नेक्स्ट, हम समितियों के सदस्य, हम निम्नलिखित में से किसके सदस्य नहीं होते? तो हम निम्नलिखित में से किसके सदस्य नहीं होते हैं? संस्था के। संस्था क्या है, है ना, कार्यकलाप नियमों की जो है वही है संस्था। तो आंसर हुआ सी। और सभी जो है समाज, समुदाय, समिति, इनके हम सदस्य होते हैं। निम्नलिखित में से किसका अध्ययन समाजशास्त्र है? तो समाज का अध्ययन है, बी। निम्नलिखित में कौन सा कथन अधिक सत्य है? तो इसका आंसर है समाजशास्त्र एक प्रत्यक्षात्मक विज्ञान है, यही सही है, यानी सी। समाजशास्त्र बनता है, तो किससे बनता है? व्यक्तियों के बीच समाज बनता है, व्यक्तियों के बीच संबंधों से। आंसर हुआ बी। मानव समाज यानी ह्यूमन सोसाइटी पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका आंसर है बी, किंग्सले डेविस। मानव समाज या ह्यूमन सोसाइटी के लेखक किंग्सले डेविस। निम्नलिखित में किसकी सदस्यता जन्म से प्राप्त होती है? जाति, प्रजाति, जनजाति, सभी तीनों। तो जाति ए। समितियों की विशेषता है, तो समितियों की विशेषता है ये सभी समिति के विशेष निश्चित उद्देश्य होंगे, मनुष्यों का समूह होगा और संगठन होगा, और स्थायी अस्थायी प्रकृति होगी। तो ये यहाँ पे तीनों इसके हैं, तो इसका आंसर हुआ डी। नेक्स्ट, हम समिति के सदस्य होते हैं, संस्था के नहीं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये स्टेटमेंट। ये है का ए मैकाइवर एवं पेज का। हम समिति के सदस्य होते हैं, संस्था के नहीं। द्वितीयक समूह की विशेषता है, तो द्वितीयक समूह की व्यवस्था है सी, अनौपचारिक संबंध। नेक्स्ट, आधुनिक समाज में व्यक्ति की स्थिति मुख्यतः किस बात पर निर्भर करती है? तो आयु, प्रतिष्ठा, अर्जन, सभी तीनों। तो ये अर्जन पर, उसने क्या अर्जित किया है, किस अपने आप अर्जित कर सकता है आधुनिक समाज में। तो इसका आंसर हुआ सी। निम्नलिखित में से क्या सत्य है? तो निम्नलिखित में से सत्य है डी, सभ्यता मानवों तथा पशुओं दोनों में होती है सभ्यता। तो इसका आंसर हुआ डी। अर्जित स्थिति का आधार है, अर्जित स्थिति का आधार है शिक्षा, अर्जित धन, पद, सभी तीनों। तो अर्जित स्थिति का आधार है डी, सभी तीनों। तो आंसर हुआ डी इसका। नेक्स्ट, जब एक व्यवहारवादी तथा नम्र व्यक्ति अपनी क्रियाएँ तर्क और व्यवहारशीलता की सहायता से पारदर्शी बनाता है तो उसको कहा जा सकता है, उसको कहा जा सकता है सी, दक्ष। जब एक व्यवहारवादी तथा नम्र व्यक्ति अपनी क्रियाएँ तर्क और व्यवहारशीलता की सहायता से पारदर्शी बनाता है तो उसको कहा जा सकता है दक्ष।
नेक्स्ट, डेनियल लर्नर ने गैर आर्थिक चरों और किसके बीच सख्त अंतः संबंध नापा है? तो गैर आर्थिक चरों और पश्चिमीकरण के बीच, डी, उन्होंने अंतः संबंध नापा है। स्पेंसर ने पूरे विकास को किस दो प्रकार के समाजों में देखा? किस दो प्रकार के समाजों के रूप में देखा? तो स्पेंसर ने सैनिक तथा औद्योगिक समाज, यानी कि आंसर हुआ ए। निम्नलिखित में से किसने ग्राम नगर सातत्य की अवधारणा दी? तो इसका आंसर हुआ बी, रॉबर्ट रेडफील्ड ने दी ग्राम नगर सातत्य की अवधारणा। नेक्स्ट, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ सम्मिलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पे देखिए, हर हर्बर्ट स्पेंसर अभी हम लोग ऊपर पढ़ ही चुके हैं, यूसु और औद्योगिक सैनिक और हेनरी मैन प्रस्थित संविदा है ना, लेवी लेवी मॉर्गन धर्मरूढ़ धर्मनिरपेक्ष, और रॉबर्ट रेडफील्ड लोक नागरिक, यानी कि हुआ इसका थ्री फोर वन टू। तो थ्री फोर वन टू कहाँ है? ये है आपका सी में, यानी कि आंसर हुआ C three four one two. अगला, निम्नलिखित में से किस एक के कारण नदी घाटी सभ्यता के काल में नगरों की समृद्धि हुई? नदी घाटी सभ्यता के समय में नगरों की समृद्धि हुई किस कारण? तो इसका उत्तर है डी, धातु कर्म कला के कारण, डी। थैंक यू फ्रेंड्स, इसी के साथ ये मेरा वीडियो समाप्त हुआ।